दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि StudyIQ के हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो आपको StudyIQ चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन पर क्लिक करना है, जिससे आप कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। नमस्कार दोस्तों, सिक्स एंड सेवेंथ ऑफ अगस्त को Kerala के अंदर आपको दो बड़े हादसे देखने को मिलते हैं। एक की हमने ऑलरेडी चर्चा की हुई है, दैट इज इंडियन एक्सप्रेस का जो विमान है वो यहाँ पर क्रैश हो गया था, उसकी वजह से कई लोगों की जानें गई थी। लेकिन एक और बड़ा हादसा हुआ था सिक्स्थ ऑफ अगस्त को Kerala के अंदर munnar में landslide देखने को मिला, जिसकी वजह से अगर अभी तक आप देखोगे तो मरने की संख्या करीब 49 बताई जा रही है। काफी बड़ी संख्या होती है अगर landslide की वजह से 49 लोगों की जानें जाती हैं। अभी भी रेस्क्यू ऑपरेशंस जारी हैं। हम ऐसी आशा करते हैं कि ये जो डेथ टोल है वो और ज्यादा ना बढ़े। लेकिन हम इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे बेसिकली कि ये जो पर्टिकुलर landslide हुआ है ये कहां पर हुआ है, किस रीजन की वजह से हुआ है, क्या कारण है इसके बेसिकली। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्स है, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले याद रखिएगा, ये हुआ था आपका सिक्स अगस्त को रात को करीब साढ़े दस से ग्यारह बजे के बीच में। आपने Kerala के अंदर एक डिस्ट्रिक्ट के बारे में अक्सर सुना होगा, यह है आपका इडुक्की डिस्ट्रिक्ट और इसके अंदर आता है आपका munnar विलेज। munnar के बारे में भी अक्सर आप सुनते होंगे। और यहां पर आपको एक छोटा सा हैमलेट मिलेगा। हैमलेट का मतलब है कि कुछ घर यहां पर आकर बसते हैं, कोई बहुत ज्यादा बड़ा नहीं होता, बहुत ज्यादा लोग नहीं रहते, लेकिन एक छोटा सा एरिया होता है जहां पर लोग रहते हैं। इसका नाम है पेटीमुडी। पेटीमुडी यहां पर एक हिल टॉप है इडुक्की डिस्ट्रिक्ट में, आप यहां पर देख सकते हो। यह है आपका Kerala. यहां पर सेंट्रल रीजन में आपको इडुक्की डिस्ट्रिक्ट मिलेगा और यहीं पर वैलीज पर एक छोटा सा बसा हुआ हेलमेट है, हेमलेट है, that is Pettimudi hill top. तो यहां पर क्या है, एक प्लांटेशन कंपनी है जिसका नाम है कनन देवान हिल्स प्लांटेशन। आपको पता है कि जो टी गार्डन्स वगैरह हैं ये काफी ज्यादा किए जाते हैं। तो ये जो पर्टिकुलर हैमलेट था जिसकी मैं आपसे चर्चा कर रहा हूं, यहां पर 83 वर्कर्स रहते थे, ठीक है। और यहां पर आप देख सकते हो कि ये जो पेटीमुडी है, ये जो पूरा रीजन है, यहां पर आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क मिलेगा। आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है, that is Eravikulam national park. इसके बारे में भी आपने सुना होगा। तो यहां पर क्या है, आपको शोला फॉरेस्ट देखने को मिलता है। शोला फॉरेस्ट आई होप सबको पता होगा, ये बेसिकली जो ट्रॉपिकल रीजन में ट्रॉपिकल माउंटेन ग्रासलैंड टाइप का होता है, ठीक है। करीब 2000 से 4000 की ऊंचाई पर आपको वैलीज में यहां पर आपको शोला जो ग्रासलैंड है वो देखने को मिलेगा। तो वहीं पर बेसिकली ये जो पूरा landslide हुआ है वो हुआ था। तो सिक्स अगस्त को क्या हुआ कि अचानक से जो रॉक्स हैं, स्लरी है, स्लज है, वो काफ़ी तेजी से यहाँ पर गिरने लगा, करीब distance of around one and half kilometre to a patch of valley in Pettimudi. तो पेटीमुडी में जैसा मैंने बताया कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर landslide, और landslide में बेसिकली क्या होता है, जो रॉक्स हैं, स्लरी है, मड है, क्ले है, वो अचानक से गिरने लग जाते हैं। और वहाँ पर क्या हुआ, ये जो हैमलेट था जिसकी मैं आपसे चर्चा किया, 83 लोग वहाँ पर रहते थे। तो यहाँ पर क्या है कि सिंगल रूम हाउसेस बने हुए थे दो रो के, दो रो के अंदर, ठीक है। यहाँ पर आप पिक्चर में देख सकते हो, यहाँ पर ये दो रो बने हुए हैं, यहीं पर करीब इतने सारे लोग रहते थे। और अचानक से यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि landslide होने लग गया, जिसकी वजह से ये जो पूरा रीजन है वो क्रश हो गया। आप देख भी सकते हो कि क्या हालत हुई है यहाँ पर landslide की वजह से। और जिसकी वजह से क्या हुआ है कि अभी तक मैंने जैसा आपको बताया 49 लोगों की जानें ऑलरेडी जा चुकी हैं, रेस्क्यू ऑपरेशंस ऑलरेडी यहां पर चल रहा है। लेकिन एक बहुत बड़ा सवाल है कि आखिरकार ये वल्नरेबिलिटी क्यों है, यहां पर इतना ज्यादा landslide क्यों देखने को मिलता, स्पेशली ये वाला जो landslide हुआ है ये किस कारण के वजह से हुआ है। तो यहां पर जो Kerala की जियोलॉजी डिपार्टमेंट है उनका ऐसा कहना है कि कोई भी रीजन में जो स्लोप होता है माउंटेन का वो अगर 20 डिग्री से ज्यादा है तो वो आपका वल्नरेबल कैटेगरी में आता है, स्पेशली अगर वहां पर अचानक से बारिश हमें देखने को मिलती है। तो यहां पर क्या हुआ, ये जो हेमलेट आपका बसा हुआ था, यहां पर जो स्लोप है आसपास वो आपका 40 डिग्री के स्लोप है। तो आप जस्ट इमेजिन कर सकते हो कि ये जो वल्नरेबिलिटी है वो कितनी ज्यादा बढ़ जाती है। और क्या हुआ कि वहां पर बहुत ज्यादा हैवी रेन हो रहा था पिछले कुछ दिनों से। मैं आपको आंकड़ा भी दिखा देता हूं। ये जो पूरा इडुक्की का डिस्ट्रिक्ट है वहां पर आप देखिए फोर्थ ऑफ अगस्त और फिफ्थ ऑफ अगस्त को काफी ज्यादा हैवी रेनफॉल देखने को हमें मिलता है। और फाइनली सिक्स्थ ऑफ अगस्त की रात को इस पर्टिकुलर एरिया में landslide हो गया, जिसकी वजह से अगेन काफी लोगों की मृत्यु हो गई। और यहां पर आप देख सकते हो कि जो राज्य की डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है उन्होंने एक और कारण इसमें बताया। उन्होंने ये बोला कि यहां पर क्या होता है कि ये जो माउंटेन है आपके, यहाँ पर जो सॉइल पाए जाते हैं उसके अंदर क्ले का कंटेंट काफ़ी ज़्यादा होता है। क्ले का कंटेंट ज़्यादा होने की वजह से क्या होता है कि ये जो वाटर है, जब भी हैवी रेनफॉल होगा तो वाटर को ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं। अब आप सोच के देखो कि वाटर को ये बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब कर रहा है, तो इसकी वजह से क्या होगा, जो पूरा सॉइल है वो क्या होगा, हैवी हो जाएगा। और मैंने आपको क्या बताया, स्लोप ऑलरेडी स्टीप है और यहां पर अगर सॉइल हैवी हो जा रहा है तो जो अचानक से फिर से अगर हैवी रेनफॉल हो गया तो इसके गिरने के चांसेस, landslide आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और अक्सर आपने महाराष्ट्र में भी सुना होगा, जो ब्लैक सॉइल होता है वो भी क्या है, उसमें क्ले का कंटेंट ज़्यादा होता है, जहां पर शुगर केन वगैरह जैसी चीज़ें की चीज़ें उगाई जाती हैं। तो वही है बेसिकली आपका, यहाँ पर भी क्ले का कंटेंट ज़्यादा है, जिसकी वजह से आपको जो है ज़्यादा बारिश के टाइम landslide की जो चांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और इनफैक्ट यहाँ पर एक और कारण यह है कि मैंने आपको बोला था ये पूरा प्लांटेशन का रीजन है, कई सारी कंपनीज यहाँ पर काम करती हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि रास्ता वगैरह यहाँ पर बनाना होता है, तो ह्यूमन इंटरवेंशन बहुत ज़्यादा होने की वजह से स्लोप के ऊपर काफ़ी हैवी लोडिंग हो जाती है और यहाँ पर एडिक्वेट जो प्रोटेक्टिव मेजर्स लेने चाहिए कंपनीज के द्वारा वो उतना नहीं लिया जाता, तो पूरा रीजन अगेन क्या है, वल्नरेबल बन जाता है। इसकी वजह से, इंटरवेंशन की वजह से जो रिवर का कोर्स है वो भी बदलना पड़ता है, क्योंकि अगर आप कोई भी चीज़ों करोगे तो यहाँ पर अगर कोई रिवर पास हो रही है तो वो पास नहीं हो पाएगी यहाँ से। तो इसकी वजह से भी क्या होता है कि जो पूरा चैनल है वो डाइवर्ट होने की वजह से यहाँ पर landslide के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं, जो कि ऑलरेडी हमने सिक्स ऑफ अगस्त को देखने को मिला। अब ऐसा नहीं है कि Kerala में आज ही इसी साल ये landslide हुआ है, आपको हर साल बहुत सारे landslide देखने को मिलेंगे। पिछले साल का आप ये न्यूज़पेपर की कटिंग देख सकते हो, 24 landslide इन 24 आवर्स, 22 किल्ड। इस तरह का हर साल यहाँ पर Kerala के अंदर हमें देखने को मिलता है। इसका मेन कारण दोस्तों क्या है कि वहां पर माइनिंग, क्वायरिंग, ये सारी चीजें काफी ज्यादा की जाती हैं। कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटी आप देखोगे बहुत ज्यादा इलीगल है, स्पेशली बहुत ज्यादा न्यूज में रहता है कि जो पूरा वेटलैंड का रीजन है उसको एनक्रोच कर लिया जाता है बहुत बड़े-बड़े बिल्डर्स के द्वारा। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है। जो डिफॉरेस्टेशन है, ट्रीज की कटिंग है, वो काफी ज्यादा देखने को मिलती है, क्योंकि जब तक ट्रीज नहीं होगा तो सॉइल को ये होल्ड नहीं कर पाएंगे और आपको landslide देखने को मिलेगा। और यहाँ पर नॉर्दर्न Kerala के मुकाबले जो सा-, जो सदर्न और जो सेंट्रल वाला Kerala है, जो मैंने अभी आपको मैप में दिखाया, वहां पर बहुत ज्यादा हैवी रेनफॉल होती है। तो अगेन ये जो पूरा रीजन है वो वल्नरेबल कैटेगरी में आता है और हमें Kerala के अंदर इतनी ज्यादा जो लैंडस्लाइड्स है वो देखने को मिलती है। और लास्ट में जाने से पहले आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से landslide के बारे में मैं आपसे चर्चा कर लेता हूं। landslide का सिंपल मतलब है कि जब भी जो सॉइल है, रॉक है और बाकी अदर डेब्रीज हैं अर्थ के, वो अपने आप को होल्ड नहीं कर पाते हैं एक साथ टुगेदर और बिखर जाते हैं और ग्रेविटी की वजह से यहां पर वो नीचे गिरते हैं, इसी को कहा जाता है landslide. और ऑब्वियस सी बात है इसका बहुत बड़ा डिजास्टरस इफेक्ट हमें देखने को मिल सकता है। इसके अलावा भी मैं आपको बता दूं कि landslide सिर्फ अर्थ के ऊपर, आप, अ, ओशन के नीचे भी देखोगे तो वहां पर अंडर वाटर landslide भी हमें देखने को मिलता है, जिसकी वजह से जो कोस्टल एरियाज हैं उसको भी काफी ज्यादा डैमेज होता है। और इस पर्टिकुलर landslide को कहा जाता है सबमरीन landslide. इसके बारे में मैं आपको बताऊं तो टाइप्स ऑफ landslide आपको चार प्रकार के देखने को मिलेंगे usually. Falls, topple, slide, spread. Basically क्या होता है, फॉल्स और टॉपल्स में आप अंतर देखिए। फॉल आप देख सकते हैं कि अचानक से जो डेब्रीज हैं, जो रॉक है, वो गिरने लग जाता है छोटे-छोटे, अ, मात्रा में, तो इसी को कहा जाता है फॉल्स। जो टॉपल होता है, टॉपल का मतलब हुआ ये जो पूरा एरिया है, जो पूरा लैंड ही है, वो अचानक से एक के ऊपर एक यहाँ पर जब गिरते हैं तो इसको टॉपल कहा जाता है। जहां तक स्लाइड्स की बात आती है, स्लाइड का मतलब होता है कि जो स्लोप है वो काफी स्टीप है। काफी स्टीप होने की वजह से यहां पर बहुत तेजी से डिजास्टरस इफेक्ट आ सकता है। जो स्प्रेड होता है दोस्तों, स्प्रेड में क्या होता है कि जो स्लोप है वो बहुत ज्यादा स्टीप नहीं होता, ये जेंटल होता है, मतलब समतल होता है थोड़ा सा। इसकी वजह से क्या होता है कि जो पूरा का पूरा लैंड है वो अपने आप में ही घसक जाता है। यहां सर ये अपने आप में ही नीचे गिरने लगता है, इसी को स्प्रेड कहा जाता है। तो I hope कि ये जो अंतर है इस तरह के landslide में ये भी आपको पता चल गया होगा। और जाने से पहले एक और चीज़ है कि आप देखोगे मैप के अंदर तो जो landslide जहां जहां पर होता है वो आपको एग्जैक्टली जहां जहां अर्थक्वेक देखने को मिलेंगे वहीं पर होता है। आप देख सकते हो क्लियरली गुजरात में जो कच्छ का रीजन है, यहाँ पर ये बेसिकली ये यहाँ landslide नहीं होता है, बेसिकली यहाँ पर ये मैं आपको अर्थक्वेक का रीजन बता रहा हूँ, ठीक है। आप देख सकते हो नदर्न रीजन है, पूरा नॉर्थ ईस्टर्न है, यहाँ पर अर्थक्वेक के रीजन है। और एग्जैक्टली इसी के तौर पर आप देख सकते हो जो पूरा नदर्न रीजन है नॉर्थ ईस्ट का, यहाँ पर आपको landslide भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। लेकिन क्या है कि ये जो पेनिनसुलर रीजन है, स्पेशली जो Kerala वाला, यहाँ पर आपको अर्थक्वेक उतना ज़्यादा देखने को नहीं मिलता, लेकिन landslide यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो ये भी जो अंतर है इसके बारे में आप ध्यान रखिएगा। आई होप दोस्तों ये जो पूरा वीडियो था रिगार्डिंग munnar जो रिसेंट landslide हुआ है, इसके बारे में आपको सभी जानकारी मिल गई होगी। अगर आप मुझसे इकॉनमी या कोई और कोर्स परचेस करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। किसी भी इंक्वायरी के लिए आप मुझसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर जुड़िए। यहाँ पर मैं डेली एक एमसीक्यू डालता हूँ, आप स्टोरीज में जाकर प्ले कर सकते हो। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.